हाई नमस्कार दोस्तों आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आए आज हम सुरू करते हैं बैसिक अप इलेक्ट्रिसिटी जो आपके आने वाले लोगों पाइलट के मेंस के एक्जाम के लिए बहुत ही महत्तोपूर है दोस्तों एलवेनाईजेशन या जस्तिकरन कहते हैं अगला दो नमर प्रस्न है फैराडे का नियम किस से संबंधित है तो इसका अंसर जेगा बिदुत अपघट्टे से संबंधित है फैराडे का नियम जो है वो बिदुत अपघट्टे से संबंधित है बहुत इमहत्तोपूर कोशन ह यह तीन नमर देखते हैं तीन नमर प्रस्ण है एक आदर्स आमीटर का जो प्रतिरोध होता है वह कितना होता है प्रस्ण है तीन नमर एक आदर्स आमीटर का प्रतिरोध कितना होता है तो इसका एंसर रोजेगा सुन्य एक आदर्स आमीटर का प्रतिरोध कितना होता है तो सु इसी फी बस्तु का कोई भी बस्तु हो अगर उसका पारा बैदुत इस्थिरांग पुछ दे तो हमेशा एक से अधिक होगा ठीक है अगला पांच नमर प्रस्टन है एक बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट किसके बराबर होता है तो इसके एंसर जेगा 36 गुणे 10 के पावर 5 जूल के बराबर होता है एक बोर्ड आफ ट्रेड यूनिट यानि वन बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट 36 गुणे 10 के पावर 5 जूल या 3 तिन दसमोलों 6 गुणे 10 के पावर 6 जूल के क्या होता है प्राबर होता है अगहला दखते हैं छे नमर प्राश्ण छे नमर प्रस्ण है फ्यूज तार कीस मिस्ट धातू की बनी होती और इसके अंसर हो जागा टीन और सिसथीं फ्यूज की यूज वो स्टीन और सीशा नमक दो मिबिदाद्व की बनी होती है। अगला सात नम्र प्रसुन है क्रिचौफ का प्रथम नियम की स्रासिक के संच्चन पर विदु धारा के सम्णचन पर किर्चौफ का प्रथम नियम है वो घृतारा से संबंदित करेंट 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 क सेडिशन से ब्यांट मुत आप एए ब्यां सकाएं बनेर्ट की ले लुट मीटर को बोल्ट मीटर में तब्दिल करने के लिए जोडते हैं तो इसका एंसर जगा स्रेणी में उच्छ प्रतिरोत के साथ जोडते हैं गैलवेनो मीटर को बोल्ट मीटर में तब्दिल करने के लिए स्रेणी करम में उच्छ प्रतिरोत के साथ जोडते हैं किसको गैलवेनो मीटर को बोल्ट मीटर में बदलने के लिए अ अगला दस नमर प्रस्न है किसी चालक में चार्ज की गतिमान होने की दर को क्या कहते हैं लाता है तो इसका एंगलिस में एम यानि की इलेक्ट्रो मोटिफ फोर्स भी कहते हैं अगला बारा नमर प्रस्ण है बिजली का बल्व का फिलामेंट किस तत्व से बाना होता है तो इसका एंसर जगा टंगस्टन से बिजली का बल्व का जो फिलामेंट होता है किस तत्व का बाना होता है तो टंगस्टन का बाना होता है अगला तेरा नमर प्रस्ण है किसी बंद परिपत में वोल्टेज और बिधु धारा का बात पुछ दे तो वह क्या होता है समान होता है एक समान होता है दोनों कानुपात अगला चोद्धन हो प्रस्ण है वह मीटर जो बिधुद्धारम आपता है क्या कहलाता है मतलब मीटर जो बिधुद्धारम आपता है वह कहलाता है तो इसक्राइंस हो जाएगा अमीटर अगर मीटर बिदुधार मापता है तो वह अमीटर और अगर भोल्टेज मापता है तो वोल्ट मीटर और अगर प्रतिरोध मापता है तो ओम मीटर ठीक है तो प्रस्ण है 15 नमर मीटर जो भोल्टेज मापता है वो कहला आता है इसका अंसर जाएगा भोल्ट मीटर ठीक है अगला 16 नमर प्रस्ण है मीटर जो प्रतिरोध मापता है वो कहला आता है तो ओम मीटर हो जाएगा अगर प्रतिरोध मापता है तो ओम मीटर विधुद मापता है तो आ मीटर और अगर बोल्टेज मापता है तो बोल्ट मीटर अगला सत्रा नमर प्रस्ण है प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ओम होता है यह बहुत ही इंपोर्टन कोशन है कई बार एजाम में पूछ चुका है, पीटी में पूछा हुआ है कोशन, कि प्रतिरोध का मातरक, यानि केसा ही मातरक क्या होता है, तो ओम होता है अगला ठारा नमर प्रस्ण है, लंबी संचारन लाइनों में, वोल्टेज किसमें मापी जाती है तो इसका अंसर ऐगा की लोवल्ट में, जो लंबी संचारन लाइन होती है, उसमें वोल्टेज कि माप, हम लोग कीलो वल्ट में करते है अगला उन्नीश नमर प्रस्ण है, चाला की लंबाई बढ़ने से प्रतिरोध क्या होगा, होता है तो इंसर होज़ेगा बढ़ता है दोस्तो प्रतिरोध के बराबर होता है रो एल बाई ए अगर लंबाई बढ़ेगा तो सिस्टेंस क्या होगा प्रतिरोध क्या होगा बढ़ेगा अगर एरिया बढ़ेगा तो प्रतिरोध क्या होगा घटेगा तो यहाँ पर पूछ रहा है उ अगर 6 तफल बढ़ाएगा तो प्रतिरोध घड़ जेगा यहां हो जग अंसर घड़ता है ठीक है प्रमुलाक याद कर लिजेगा रेसिस्टेंस प्राव रहता है रो एल भाई ए अगला 21 पर पस्ने है चालक का विस्ष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है किसी भी दोस्त कि चालक का विस्ष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है तो चालक की बनावट पर निर्भर करता है अगला 22 नमर प्रस्न है दो बिधुत आवेसों के बीच लगने वाले बल से क्या संबंध है किस नियम संबंधित है संबंध है तो एक पर और प्रस्ट परते हैं दो बि फिलेक्ट्रोन के अस्थानांत्रों के फल उरूप जो बस्तोओं में आवेशन होता है उन jakiś फल्सौरूप होता है उसकी इलेक्ट्रोन ही एक जवा से दोसरी जवा तक जाती है जिसके कारण क्या होता है यह बस्तुओं का आवेशन होता है अगला 24 प्रस्ण है धातु जो बिधुत का सुचालक होती है धातु बिधुत का सुचालक होती है क्यों होती है प्रस्ण पूछ रहा है धातु बिधुत का सुचालक क्यों होती है क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रोन होता है धातु में मुक्त इलेक्ट्रोन परेजाता है ज लच्छन क्या है तो इसका एंसर होगा उच पारगम्मेता उच पारगम्मेता जो है अतिचाला का लच्छन है तथा दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आहो तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों में धन्य बाद